Hello everyone, welcome back to my channel guys, study with Deepa Saini में आज की इस वीडियो के अंदर हम करने जा रहे हैं, ये है भाई आपका 2015 का क्वेश्चन पेपर पीजीटी लेवल का Geography सब्जेक्ट का Htet। ठीक है, Htet 2015 का पेपर सॉल्व करेंगे जो कि आपका Geography का होगा। तो यहाँ पर हम 91 से 150 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, फुल एक्सप्लेनेशन होगी। ठीक है, तो ध्यान से देखना क्वेश्चंस को और वीडियो को भी, और अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करो वीडियो, वीडियो को। तो चलिए question number 91 is principles of human geography पुस्तक के लेखक हैं। तो प्रिंसिपल्स ऑफ ह्यूमन Geography इसके राइटर कौन थे? डिमांजिया। तो डिमांजिया की बिल्कुल नहीं थी। बैरोज तो इकोलॉजी से रिलेटेड थे। सैंपल तो आपकी अगर हम बात करें तो, अ, सैंपल भी नहीं रहेगा। इसका जो आंसर होगा हंटिंगटन। हंटिंगटन महोदय की थी human geography, principles of human geography. ठीक है, तो इसको ध्यान रखना। और प्रिंसिपल्स ऑफ Geography किसकी थी भाई? प्रिंसिपल्स ऑफ Geography खाली Geography वो थी थॉर्नवेट महोदय की। किसकी? थॉर्नवेट महोदय की। और principles of human geography Huntington की। तो दोनों क्वेश्चंस अलग-अलग हैं और बुक में केवल ह्यूमन वर्ड का अंतर है, याद रखना। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 92, निम्न में से कौन सी नदी अमरकंटक पठार से उद्गमित नहीं होती है? तो थोड़ी क्वालिटी फोटो फट रही है तो जो मैं बोल रही हूँ ना आप उस पर ध्यान देना। आपको बताना है कि इनमें से कौन सी नदी ऐसी है जो कि आपके अमरकंटक के पठार से नहीं बहती या नहीं निकलती। तो भाई ताप्ती, नर्मदा, सोन, जोहिला। तो देखो नर्मदा तो आपकी अमरकंटक की पहाड़ियों से ही निकलती है, सोन नदी भी और जोहिला भी। बट अगर हम देखें ताप्ती नदी, ताप्ती नदी आपकी मध्य प्रदेश के बैतुल मुल्ताई से निकलती है। कहाँ से? बैतुल मुल्ताई से। मैं लिख देती हूँ, बैतुल मुल्ताई से निकलती है, तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा? ताप्ती नदी बैतुल मुल्ताई से निकलती है, क्योंकि एक बार पूछा गया था कि ताप्ती नदी निम्न में से किस स्थान से निकलती है, तब आपका आंसर आया था बैतुल मुल्ताई। ओके, तो समझ लो इस चीज़ को, तो आंसर होगा ताप्ती। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 93, निम्न में से कौन सा विवर्तनिक बलों का परिणाम है? विवर्तनिक यानी भाई आपकी टेक्टोनिक फोर्सेस की वजह से कौन सा इनमें से चीज़ें बनती है। तो वी आकार की घाटी देखो हमारी नदियाँ बनाती हैं, है ना, वी आकार की घाटी नदियाँ बनाती है, अंधी घाटी भी। और भ्रंश घाटी की बात करें यानी रिफ्ट वैली और जल गर्तिकाएं ये भी नदी बनाती है। बट भ्रंश घाटी की बात करें, आपके भ्रंश पर्वत जो ब्लॉक माउंटेन है उन्हीं के बीच में जो, अ, वैली होती है उसे ही बोलते हैं रिफ्ट वैली। तो यहाँ पर ये विवर्तनिक बल का ही एग्जाम्पल है, यानी टेक्टोनिक फोर्सेस का ही एग्जाम्पल है क्या? भ्रंश घाटी। अब जो भारत की दो नदियां हैं ऐसी जो भ्रंश घाटी से होकर बहती है, नर्मदा और ताप्ती, और कभी-कभी दामोदर को भी भ्रंश घाटी से होकर बहना, बहता हुआ माना गया है किसी-किसी बुक में। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 94 और इजी सा क्वेश्चन है, अरावली पहाड़ियां एक उदाहरण है। भाई अरावली पर्वत सबसे पुराना पर्वत, ठीक है, विश्व का सबसे अवशिष्ट टूटा फूटा रिलिक्ट माउंटेन है, तो कौन सा है? अवशिष्ट पर्वत। आंसर क्या होगा? अवशिष्ट पर्वत है अरावली।
संसार का सबसे बूढ़ा, सबसे पुराना, सबसे कटा फटा, सबसे अपर्दित, सबसे अवशिष्ट पर्वतों की श्रेणी में आता है अरावली पर्वत। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 95, दून और दुआर हिमालय श्रृंखला के किस भाग में पाए जाते हैं? महान हिमालय, ट्रांस हिमालय, मध्य हिमालय, शिवालिक हिमालय। तो देखो एचएसएससी वैसे तो देखो मेरी, अगर मेरी तरफ से माना जाए तो मेरी तरफ से भाई इसका आंसर होगा मध्य हिमालय, बट यहाँ दून और दुआर का ना जो एचएसएससी में एचटेट में जो की आंसर की में जो लास्ट आंसर माना गया था वो शिवालिक माना गया था, ठीक है। तो मध्य हिमालय और लघु हिमालय के बीच में पाए जाते हैं और या फिर लघु और शिवालिक के बीच में भी पाए जाते हैं। तो आई थिंक जो एचएसएससी उसने शिवालिक आंसर माना था, ठीक है। तो देख लेना दून और द्वार, जैसे आपका देहरादून, हरिद्वार, उधम दून, तो इस तरीके के आपके एग्जाम्पल आते हैं, इनमें ये घाटियाँ होती हैं। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 96 और सीधा सा क्वेश्चन है भाई, भारत जानन की संक्रमण की किस अवस्था से गुजर रहा है? तो इंडिया की बात करें तो देखो अवस्था वन में तो आपकी जन्म दर और मृत्यु दर दोनों ज़्यादा होती है, तो भारत में जन्म दर और मृत्यु दर दोनों ज़्यादा नहीं है, तो अवस्था वन में इंडिया नहीं है। अवस्था सेकंड में आपकी जन्म दर आपकी अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत रुक जाती है, नहीं जन्म दर आपकी ज़्यादा होती है और मृत्यु दर थोड़ी थोड़ी रुक जाती है। तो ऐसा भी नहीं है कि भारत में जन्म दर ज़्यादा है और मृत्यु दर रुकी हुई है। ऑप्शन सी की बात करें तो इसमें आपकी धीरे धीरे जन्म दर भी घट रही होती है और मृत्यु दर भी घट रही होती है। तो भारत जो है वो जनानी के संक्रमण की तीसरी अवस्था से गुजर रहा है, तो इसका आंसर होगा स्टेज नंबर थर्ड। नेक्स्ट आता है, यदि दो स्थानों के बीच मानचित्र और धरातल पर मापी गई दूरी या क्रमशः दो सेंटीमीटर और आपकी डेढ़ किलोमीटर हो तो मापनी की आपको बताना है मापनी की मानचित्र की मापनी होगी। तो कुछ नहीं करना था, यहाँ पर डेढ़ और इसको डिवाइड कर दो और यहाँ पर आपके किलोमीटर सेंटीमीटर की वजह से जीरो लग जाएगी, ठीक है। तो टू को इसको काटोगे, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू फाइव ज़ा टेन और लास्ट थ्री जीरो, तो one ratio seventy five thousand answer आ जाएगा। सीधा सा क्वेश्चन था, आर एफ निकालना था आपको, फ्रैक्शन निकालना था। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, टेलीग्राफ पठार स्थित है। तो भाई टेलीग्राफ पठार बताना है आपको, उत्तरी प्रशांत पर, दक्षिणी प्रशांत पर, उत्तरी अटलांटिक पर या दक्षिणी अटलांटिक पर। जो टेलीग्राफ आपका पठार है ना गाइस, वो आपका है उत्तरी अटलांटिक पर, ठीक है। नॉर्थ अटलांटिक वाले पार्ट में पड़ता है, पड़ता है टेलीग्राफ पठार, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और ये सारे जो पठार है मैंने आपको पेड कोर्स में तो मैंने ये सब कुछ करवाया हुआ है। पेड कोर्स में आपका ये सब कुछ है कि किस, कौन से महासागर में किस, कौन कौन सी कटक है, कौन कौन से पठार है। जिन बच्चों ने पेड कोर्स ले रखा होगा वो सभी जानते ही होंगे। भाई अभी मैं आप सभी को बता दूं कि नेट और पीजीटी Geography का पेड कोर्स अवेलेबल है अचीवर्स अकेडमी ऐप पर, तो जो स्टूडेंट इच्छुक हो तो वहां से अपना पेड कोर्स खरीद सकते हैं। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 99, सिक्स की तापमापी किसके मापन हेतु उपयोगी है? सिक्स महोदय की जो तापमापी थी, तापमान को मापने की जो थर्मोमीटर था सिक्स महोदय का, वो किसके लिए यूज था? सामान्य टेम्परेचर को, केवल मैक्सिमम या केवल न्यूनतम यानी मिनिमम, या मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर बोथ, तो आंसर हो जाएगा दोनों ही।
ठीक है, तो जो सिक्स की तापमापी थी भाई उसमें मिनिमम भी और मैक्सिमम भी दोनों ही टेम्परेचर को मापने वाला था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, तो सिक्स का आप समझ चुके हो, जो इसका थर्मोमीटर था उसमें मिनिमम और मैक्सिमम दोनों ही टेम्परेचर को इंक्लूड किया था इन्होंने, ठीक है, मिनिमम को भी माप सकते थे और मैक्सिमम को भी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, अंधी घाटी का निर्माण होता है। तो भाई अंधी घाटी का निर्माण कौन किसके द्वारा होता है? तो देखो एक तो होती है आपकी वी आकार की घाटी, इसका निर्माण किसके द्वारा होता है? नदी के द्वारा। एक होती है यू आकार की घाटी, ये बनाई जाती है हिम नदी के द्वारा यानी ग्लेशियर्स के द्वारा। एक होती है आपकी अंधी घाटी, ये होती है भाई किसके द्वारा? भूमिगत जल के द्वारा। तो तीनों घाटियां और अलग-अलग बनाई जाती हैं, ठीक है। और एक होती है लटकती घाटी, वो भी ग्लेशियर के द्वारा बनाई जाती है, लटकती घाटी, ठीक है। तो ये चार प्रकार की घाटियां हैं, जिसमें से यू आकार की घाटी और लटकती घाटी ये तो ग्लेशियर्स के द्वारा बनाई जाती है, वी आकार की घाटी नदी के द्वारा बनाई जाती है, और अंधी घाटी वही आपकी भूमिगत जल द्वारा बनाई जाती है। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड वन, प्रवाल भित्ति की वृद्धि के लिए उपयुक्त दशाएं हैं। यानी जो प्रवाल भित्ति होती है ना, कोरल रीफ, कोरल रीफ के लिए क्या-क्या इनमें से जो दशाएं दे रखी हैं वो देखनी है हमें। तापमान आपका 80 डिग्री फ़ारेनहाइट से 70 डिग्री फ़ारेनहाइट के मध्य होना चाहिए। लगभग 27% से 30% लवणता, लवणता 27% से 30% के बीच होनी चाहिए। 50 फैदम की गहराई तक जलमग्न चबूतरे होनी चाहिए, शुद्ध जल होना चाहिए। तो देखो अब इनमें से अगर हम बात करें ना तो सारे बिल्कुल ठीक नहीं है। एक तो आपके शुद्ध जल, शुद्ध जल में प्रवाल भित्ति नहीं पनप सकती, नहीं पनप सकती, ठीक है। तो आपका ये शुद्ध जल गलत है। हाँ, कम गहराई पर ये बनती हैं तो 50 फैदम तक की गहराई इनफ होती है इनके लिए। लवणता चाहिए भाई इनको 27 से 30% अगर खारा पानी है तो वो भी ठीक है। और यहाँ पर जो टेम्परेचर है ना, ये मत सोचना 80 डिग्री सेल्सियस, फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों आई थिंक 32 डिग्री सेल्सियस पर जाकर इक्वल हो जाते हैं, ठीक है। तो अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट यानी हमारा जो नॉर्मल टेम्परेचर की बात करें शरीर का तो अट्ठानवे डिग्री पॉइंट फाइव माना जाता है फ़ारेनहाइट, ठीक है। फ़ारेनहाइट की बात करें तो यहाँ पर हमारा जो आंसर होगा भाई प्रवाल भित्ति की वृद्धि के लिए कौन सी बेस्ट दशाएं होंगी। एक तो ये तापमान वाली बिल्कुल करेक्ट है, अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट से सत्तर डिग्री फ़ारेनहाइट के बीच, लवणता सत्ताईस से तीस डिग्री के बीच, तीस प्रतिशत सॉरी प्रति हज़ार के बीच, और पचास फैदम की गहराई तक जलमग्न जलमग्न चबूतरे होनी चाहिए। तो आपके ये तीनों ही की कथन बिल्कुल करेक्ट है प्रवाल भित्तियों से। उसके अलावा एक क्वेश्चन भी है जो एग्जाम में बार बार रिपीट होता है, उसको भी हम यहीं पर डिस्कस कर लेते हैं। भाई प्रवाल भित्ति आपके कितने डिग्री अक्षांश तक इनके लिए बेस्ट इन्वायरमेंट होता है, या जलवायु व दशाएं होती है, या समुद्र होता है। तो कोरल रीफ की बात करें ना तो आपके भाई करक से मकर रेखाओं के बीच, जीरो से करक, जीरो डिग्री से कर्क रेखा और जीरो डिग्री से मकर रेखा के बीच, यानी साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ एंड साढ़े तेईस डिग्री साउथ के बीच का जो एरिया है वो आपके कोरल रीफ के लिए सबसे बेस्ट माना जाता है और वहीं पर सबसे ज़्यादा ये पनपती है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बहुत रिपीट होता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 102, वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों में सर्वाधिक सांद्रण किस गैस का है? तो सर्वाधिक सांद्रण की बात की गई है, तो भाई सांद्रण यानी आप एक तरीके से ये भी समझ सकते हो कि भाई वेटेज यानी जो सबसे भारी गैस है, ठीक है, वो ये भी समझ सकते हो। तो इनमें से ग्रीन हाउस गैसें दी गई हैं, तो आ, और यहाँ पर ग्रीन हाउस गैसों में ये पूछा गया है कि सर्वाधिक सांद्रण किस गैस का है। मीन्स ये कहा गया है कि ग्रीन हाउस गैसों में सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन सी गैसें हैं, तो methane, nitrous oxide, carbon dioxide, carbon monoxide. तो हमारा राइट आंसर होगा option number C, carbon dioxide. क्या रहेगा? कार्बन डाइऑक्साइड, याद रखना इस चीज़ को। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, कोरियालिसिस प्रभाव उत्पन्न होता है। वैसे भी ग्रीन हाउस गैसों में सबसे ज़्यादा इफेक्टिव गैस हमारी सी ओ टू ही है और ये सी ओ टू जितनी ज़्यादा मात्रा में बढ़ेगी उतनी ही ग्रीन हाउस की जो प्रॉब्लम है वो बढ़ती चली जाएगी। आई थिंक सभी जानते होंगे ग्रीन हाउस क्या होता है। जैसे पहले ठंडे इलाकों में एक कांच का घर बना बनाकर पौधों को उसके अंदर संरक्षित किया जाता था ना, ताकि हीट अंदर बनी रहे। उसी तरीके से सी ओ टू भी आपकी एक ऐसी गैस है जो अपने अंदर टेम्परेचर को आने तो देती है, सूर्य से जो भी टेम्परेचर अब्जॉर्ब अपने अंदर अब्जॉर्ब करके रख लेती है और उस टेम्परेचर को इंक्रीज कर देती है, बट उस टेम्परेचर को आ, बाहर नहीं निकलने देती, ठीक है। और इस वजह से क्या हो जाता है, वो टेम्परेचर जब आपका बाहर नहीं निकल पाता ना, तो आपका जो हीट है वो बढ़ती चली जाती है, यानी तापमान में वृद्धि होती चली जाती है। और टेम्परेचर में अगर इसी तरीके से वृद्धि होती रही तो भाई क्या क्या होगा, आपके ग्लेशियर्स पिघलने लग जाएंगे, हिमनदी, सी लेवल बढ़ जाएगा, समुद्री तल बढ़ जाएगा और आपके जितने भी आइलैंड है वो पानी में डूब जाएंगे। तो ये सारी की सारी चीज़ें होती चली जाएंगी। ओके, नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 103, कोरियालिसिस प्रभाव उत्पन्न होता है। तो जो कोरियालिसिस प्रभाव है वो उत्पन्न होता है दाब प्रवणता से, पृथ्वी के परिक्रमण से, पृथ्वी के परिभ्रमण से, या परिभ्रमण या परिक्रमण दोनों से। तो देखो भाई, जो कोरियालिस प्रभाव है वो हमारा पृथ्वी के परिभ्रमण यानी अर्थ के रोटेशन से। आप इंग्लिश वाली सेंस जरूर देखा करो, क्यों? क्योंकि देखो कई बच्चों को अब परिभ्रमण नहीं समझ में आ रहा होगा, जिसने घूर्णन पढ़ा होगा, जिसने घूर्णन पढ़ा होगा उसको परिभ्रमण नहीं समझ में आ रहा होगा, है ना। तो अर्थ रोटेशन से, क्योंकि घूर्णन को इंग्लिश में रोटेशन कहते हैं और परिभ्रमण और घूर्णन सेम होते हैं, ठीक है। तो जब पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, अपने अक्ष पर घूमती है तभी आपका ये हवाएं हैं जो आपकी जीरो डिग्री से उत्तरी गोलार्ध में उत्तर की ओर मुड़ जाती है, ठीक है भाई। उत्तरी गोलार्ध जैसे ये हमारी पृथ्वी, तो यहाँ पर जीरो डिग्री, तो उत्तरी गोलार्ध में हवाएं उत्तर की ओर मुड़ जाती है और दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण की ओर मुड़ जाती है। इसे बोलते हैं वायु का विक्षेपित हो जाना, ठीक है। तो यही है आपका कोरियालिसिस प्रभाव और कुछ नहीं।
नेक्स्ट आता है question number 104, space application centre स्थित है। Space application centre is located at, तो भाई ये सेंटर आपको बताना है कहाँ पर है। तो ऑप्शन देखते हैं, बेंगलोर, अहमदाबाद, चेन्नई, हैदराबाद। तो आंसर होगा अहमदाबाद में। जो स्पेस आपका एप्लीकेशन सेंटर है ये आपका गुजरात के अहमदाबाद में है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 105, निम्न में से कहाँ सड़कों का सबसे कम घनत्व है? आपको बताना सड़कों का सबसे कम घनत्व कहाँ है। तो इन राज्यों की बात करें, मिजोरम, जम्मू कश्मीर, असम, अरुणाचल प्रदेश, तो भाई इनमें सबसे कम घनत्व सड़कों का जम्मू कश्मीर राज्य में है, ठीक है, ऑप्शन बी रहेगा। नेक्स्ट आएगा क्वेश्चन नंबर 106, कौन से परिवहन माध्यम से लंबी दूरियों के लिए प्रति इकाई परिवहन लागत न्यूनतम आती है? यानी कौन से प-, किससे आप यातायात करो कि लंबी दूरी का यातायात आपने कर लिया, फिर उसके बाद भी आपका जो खर्चा है वो बहुत कम आया। तो इसका आंसर तो सभी जानते ही होंगे, बट, अ, रेल मार्ग कभी भी मत करना, क्योंकि रेल मार्ग से भी सस्ता हमारा जल परिवहन होता है, ठीक है। इसीलिए आपके जो भारी भरकम, अ, जो सामान होते हैं वो जल परिवहन के रास्ते से ही एक जगह से दूसरे जगह, एक देश से दूसरे देश भेजे जाते हैं। तो आंसर हमारा जल परिवहन होगा, ना कि रेल परिवहन। हाँ, अगर ऑप्शन में जल परिवहन नहीं होता तब आप रेल परिवहन आंसर करते। नेक्स्ट आएगा क्वेश्चन नंबर 107, निम्न में से किस राज्य में तापीय शक्ति संयंत्र है? तापीय शक्ति संयंत्र बताना है आपको, इनमें से किस राज्य में है? नागालैंड, असम, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा। तो असम में है भाई तापीय शक्ति संयंत्र, ठीक है। और आपके ये सारे नॉर्थ ईस्ट वाले स्टेट है, तो इसमें केवल असम राज्य में है। नेक्स्ट आता है 108, वोन झील किस देश में स्थित है? तो टर्की की वोन झील, कैसे याद करोगे? टर्की की वोन झील, ठीक है, तुर्की भी बोलते हैं, टर्की भी बोलते हैं, बहुत खारी है भाई, ठीक है, तो टर्की की वोन झील, तो आंसर हो जाएगा टर्की। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 109, निम्न में से किस देश में भारत से कम जैव विविधता पाई जाती है? तो भारत से कम जैव विविधता वाला देश हमें ढूंढना है। ब्राजील, मलेशिया, इंडोनेशिया, अर्जेंटीना। अब देखो ब्राजील, ब्राजील अमेजन नदी के आसपास वाला, वहां तो इतनी जैव विविधता है। मलेशिया और इंडोनेशिया, इन दोनों की बात करें, ठीक है, इन दोनों की बात करें तो यहाँ पर जो आपका मलेशिया, इंडोनेशिया, ये भी जीरो डिग्री के आसपास वाले एरिया है। बट अर्जेंटीना की बात करें, ये आपके मकर रेखा के आसपास वाला एरिया है, तो यहाँ पर जैव विविधता बहुत कम पाई जाती है, इंडिया से कम पाई जाती है अर्जेंटीना में। अर्जेंटीना में आपका पेंटागोनिया डेजर्ट भी है, है ना। तो आप चीज़ों को समझ के क्या करो कि भाई जीरो डिग्री के आसपास वाले जो एरिया होते हैं ना, वहीं पर जैव विविधता सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 110, पृथ्वी की आकृति का सबसे सही वर्णन क्या है? भाई हमारी पृथ्वी की शेप बतानी है तो सबको पता है, आप ज्योग्राफी के स्टूडेंट हो, हमारी पृथ्वी वृत्तीय नहीं है, गोलीय नहीं है, षटभुजीय नहीं है, भू आभ यानी अजियोड शेप है। हमारी पृथ्वी की शेप कैसी है? अजियोड, यानी ध्रुवों की ओर से हमारी पृथ्वी अंदर की ओर धसी हुई है, पूरी तरह से गोल नहीं है। नेक्स्ट आता है, यहाँ पर आपको थोड़ा कम दिखेगा बट आप मुझे सुन सकते हो। कार्बोनिफेरस काल एक हिस्सा है, कार्बोनिफेरस काल किसका हिस्सा है?
आपको ये बताना है। तो यहाँ पर प्री कैरिबियन महाकल्प का, मिसोजोइक महाकल्प का, पैलियोजोइक महाकल्प का या सिनोजोइक महाकल्प का। तो भाई जो आपका कार्बोनिफेरस काल है वो आपका पैलियोजोइक महाकल्प का हिस्सा है। किसका? पैलियोजोइक, पैलियोजोइक महाकल्प का हिस्सा है कार्बोनिफेरस काल। ओके, नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 112, महासागर की गहराई मापने हेतु किस यंत्र का यूज किया जाता है? तो महासागरों की डेप्थ मापने के लिए ये मैंने आपको बहुत बार बताया है किस किस यंत्र का यूज किया जाएगा। ठीक है भाई, तो आपका तुंगता मापी, तो अल्टीमीटर तुंगता ये तो ऊंचाई मापने के लिए किया जाता है ना, गहराई मापने के लिए थोड़ी ना किया जाता है। काल मापी, ये क्रोनोमीटर की बात करें तो ये तो समय को मापने के लिए किया जाता है। सेक्सटेट ये भी अलग है। तो आंसर हो जाएगा हमारा फैदम मापी। वैसे भी समुद्र की गहराई फैदम में मापी जाती है, ये आपने चीज़ देखी होगी कि भाई समुद्र की इतनी गहराई पर इतने फैदम है। ठीक है, तो समुद्र की गहराई किसमें मापी जाती है? फैदम मापी यंत्र में। तो ऑप्शन नंबर क्या रहेगा? टू। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्न राज्यों में से किसमें नहरी सिंचाई का सर्वाधिक क्षेत्र है? यानी नहरी सिंचाई का आपको बताना है। आंध्र प्रदेश, यानी नहरों द्वारा सिंचाई सबसे ज़्यादा किसमें होती है? आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब, उत्तर प्रदेश। तो ये तो कॉमन सा आंसर था, सबको पता है। यूपी में सबसे ज़्यादा जो इरिगेशन होती है, जो सिंचाई होती है, वो नहरों के द्वारा होती है। तो आंसर डी रहेगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 114, ऋतु प्रवास को किस क्षेत्र में रहने वाले लोग अपनाते हैं? यानी जो ऋतु यानी ट्रांस ह्यूमन्स, ट्रांस जो ह्यूमन्स है उसे कौन से लोग अपनाते हैं भाई? पर्वतीय क्षेत्र के लोग, टैगा के, टुंड्रा के या उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के लोग। तो भाई जो पर्वतीय क्षेत्र के जो लोग होते हैं ना, वो आपके क्या करते हैं, ऋतु के अनुसार अपने पशुओं के साथ माइग्रेशन करते रहते हैं, यानी घूमते रहते हैं। जैसे गर्मियों में वो पहाड़ों के ऊपरी भागों में चले जाते हैं पशुओं को लेकर, और सर्दियों में नीचे घाटियों की ओर आ जाते हैं। तो इसी प्रवास को कहा जाता है ऋतु प्रवास। तो ऑप्शन होगा हमारा पर्वतीय प्रवास, ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 115, बिग बैंग सिद्धांत के प्रवर्तक है। यानी बिग बैंग जो थ्योरी है वो किसने दी थी? कॉमन क्वेश्चन और सबको आई थिंक इसका आंसर आता भी होगा, जॉर्ज लेमेट्रे महोदय ने दी थी भाई बिग बैंग थ्योरी। तो 2015 का आई थिंक क्वेश्चन पेपर इतना मुश्किल नहीं था। निम्न में से कौन सी महासागरीय धारा गर्म धारा नहीं है? तो भाई कौन सी आपकी गर्म धारा नहीं है? अंटाइल्स, गल्फ स्ट्रीम तो यूरोप का कंबल के नाम से जानी जाती है, गर्म धारा है। फ्लोरिडा की धारा भी आपकी गर्म है। अंटाइल्स की बात करें तो भाई अंटाइल्स भी आपकी गर्म है, बट ये फाकलैंड की धारा जो कि साउथ अमेरिका के साउथ में बहती है, साउथ से ईस्ट की ओर आती है, साउथ अमेरिका में बिल्कुल दक्षिण में, ईस्ट से आ, साउथ से यानी दक्षिण से उत्तर की ओर बहती है, तो यही है एक ठंडी धारा, फाकलैंड की ठंडी धारा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 117, निम्न में से भारतीय सर्वेक्षण विभाग द्वारा वर्तमान में बनाए जाने वाले वन रेसो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मापनी के किसी धरातल पत्रक की सही सूचक संख्या है। तो यहाँ पर आपको सूचक संख्या बतानी है। तो यहाँ पर देखो सर्वेक्षण देखो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव आपका थाउजेंड लिखा हुआ है, तो यहाँ पर एक सेवेंटी टू नाम की शीट मापी गई है। ये आपका एक टोपोग्राफिकल सीट से रिलेटेड क्वेश्चन है। टोपोग्राफिकल सीट्स में हम बनाते थे ना उनके पार्ट्स, तो जैसे भाई आपका ये देखो, अगर मान लो एक लाख है तो एक लाख का ये फोर्थ हिस्सा है। अब एक लाख का फोर्थ हिस्सा और उसके साथ डायरेक्शन भी, तो ऑप्शन नंबर वन रहेगा इसका। सेवेंटी टू सीट थी और एच उसका पार्ट था, और एच में से भी भाई आपका फोर्टीन वाला जो बॉक्स और फिर एन आर, ये टोपोग्राफिकल सीट से रिलेटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड एटीन, निम्न में से कौन सी सतह अधिकतम अनुमानित माध्य अल्बिडो मूल्य रखती है? भाई नग्न चट्टान, हरी घास, समुद्री सतह, ताजा हिम। तो अधिकतम अनुमानित माध्य अल्बिडो मूल्य रखती है तो ताजा हिम, यानी आपकी फ्रेश स्नो जो होती है वही आपका अल्बिडो मूल्य अधिकतम रखती है इन सभी में से। ठीक है, आंसर क्या रहेगा? ताजा हिम। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड नाइनटीन, निम्न में से कौन सा राज्य प्राकृतिक रबड़ का अग्रणी उत्पादक है? तो भाई अगर भारत में बात करें ना, भारत में रबड़ में सबसे ज़्यादा अग्रणी की बात करें तो आंसर हो जाएगा केरल राज्य। केरल में ही रबड़ के और नारियल में दोनों, रबड़ और नारियल दोनों में नंबर वन है केरल राज्य। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड ट्वेंटी, पृथ्वी के अंतरतम में संवहनीय धाराओं की उत्पत्ति का प्रमुख कारण क्या है? कि भाई पृथ्वी के अंदर जो संवहनीय धाराएं पैदा होती हैं उनका कारण बताना है आपको। पृथ्वी की वास्तविक ऊष्मा, यानी भाई पृथ्वी जो वास्तविक जो पृथ्वी की गर्मी है उसकी वजह से ये पैदा होती हैं, उच्च शैल घनत्व की वजह से पैदा होती हैं, और ठोस हमारी जो क्रस्ट है उसकी उसकी वजह से ये पैदा होती हैं, या पृथ्वी सतह के नीचे रेडी, रेडियो सक्रिय तत्वों की उपस्थिति। तो मेजर जो कारण है ना इसका, पृथ्वी के अंदर भाग में जो आपकी जो संवहनीय धाराएं बहती हैं उनका मेजर जो कारण है वो क्या है? पृथ्वी की सतह के नीचे रेडियो सक्रिय तरंगे देखने को मिलती हैं, देखने को क्या मतलब मापी जाती हैं, आपके पता लगाई जाती है, और उन्हीं से ही इन संवहनीय धाराओं की उत्पत्ति होती है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड ट्वेंटी one, Japan का मानचेस्टर किसे कहते हैं? तो भाई जापान का मानचेस्टर पूछा गया है तो जापान का मानचेस्टर कहते हैं ओसाका को। याद रखना, जापान का मानचेस्टर किसे कहते हैं? ओसाका। ओसाका रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आता है ग्रेबेन है, ग्रेबन 122, ग्रेबेन क्या है? एक निम्न वलित क्षेत्र, उच्च वलित क्षेत्र, उच्च भ्रंश क्षेत्र, निम्न भ्रंश क्षेत्र। तो आपका जो ग्रेबन है वो किसे कहते हैं? ग्रेबन कहते हैं भाई आपका जो आपका डाउन फोल्टेड एरिया होता है ना उसे कहते हैं, यानी निम्न भ्रंश क्षेत्र को। जो आपका निम्न भ्रंश क्षेत्र होता है उसे कहा जाता है ग्रेबेन। ग्रेबेन ये मैंने आपको करवाया हुआ भी है ग्रेबेन। नेक्स्ट आता है 123, ओजे ओजोन जो परत होती है वो वायुमंडल के कौन से भाग में पाई जाती है? सिंपल सा क्वेश्चन, सबको पता है भाई, समताप मंडल में हमारी ओजोन लेयर पाई जाती है।
20 से 35 किलोमीटर के बीच इसकी अधिकतम होती है सघनता, ठीक है। डोबसन यूनिट के द्वारा इसे मापा जाता है और सी एफ सी सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है इसे, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 124, किस वैज्ञानिक ने पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोलॉजिकल जो सिस्टम है इस वर्ड का सबसे सबसे पहले यूज किया? तो भाई टोंसले महोदय ने किया था। किसने किया था? टोंसले महोदय ने। तो टोंसले महोदय ने किया था। ये आपका ईवीएस से क्वेश्चन है और ज्योग्राफी में भी मैंने पेड कोर्स में ईवीएस के जितने भी हमारे ज्योग्राफी से रिलेटेड टॉपिक है जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं वो सारे मैंने पढ़ा रखे हैं, तो बेफिक्र हो जाओ कोर्स वालों, ठीक है, आपकी अच्छी तैयारी हो जाएगी। तो पारिस्थितिकी तंत्र वर्ड का सबसे, सबसे पहले यूज किसने किया था? टोंसले महोदय ने। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 125, क्षोभ मंडल में बढ़ती ऊंचाई के साथ गिरता तापमान क्या कहलाता है? तो again simple question, normal lapse rate कहते हैं। सामान्य ताप ह्रास दर कितनी होती है? 165 मीटर की ऊंचाई पर 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर आपका कम होता है, ठीक है, 165 मीटर की ऊंचाई पर। और वहीं 1 किलोमीटर पर बात करें तो भाई 6.4 डिग्री सेल्सियस आपका टेम्परेचर कम होता है। तो ये दोनों ही याद रख लेना। अगर 6.4 डिग्री ना मिले तो आपको ऑप्शन में 6.5 मिले तो आप 5 को टिक कर देना, बट अगर 4 है तो फर्स्ट जो आपको प्रायोरिटी देनी है वो किसको देनी है? 6.4 डिग्री सेल्सियस को ही। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 126, रिंग ऑफ फायर किस महासागर के किनारों पर स्थित होती है? अगेन इजी क्वेश्चन, प्रशांत महासागर, ठीक है। जो प्रशांत महासागर के किनारों पर सबसे ज्यादा भूकंप और ज्वालामुखी आते हैं और इन्हीं वजह से इन्हीं के किनारों पर रिंग ऑफ फायर स्थित है। ये मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर भी पढ़ा रखा है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 127, निम्न में से किसमें अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का कुल जनसंख्या में सर्वाधिक प्रतिशत पाया जाता है? तो लक्षद्वीप, सिक्किम, नागालैंड, दादर और नगर हवेली। तो भाई इनकी सबकी बात करें तो इनमें सब में लक्षद्वीप जो है, लक्षद्वीप में इनकी कुल जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत अनुसूचित, अनुसूचित जनजाति का पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 128, भाभा परमाणु शोध केंद्र बी ए आर बी, जो कि पहले परमाणु ऊर्जा संस्थान था, ट्रांबे, ट्रांबे के नाम से ये जाना जाता था, ट्रांबे में थी भाई। और ये किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो भाई सिंपल सा क्वेश्चन, और इसे स्थापित किया गया था 1954 में, 1954 में, ठीक है, ट्रांबे में इसे स्थापित किया गया था। पहले इसका नाम था परमाणु ऊर्जा संस्थान, फिर बाद में भाभा परमाणु शोध केंद्र कर दिया गया, ठीक है। तो 1954 रहेगा इसका आंसर। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, ग्लोब पर क्रमशः कितने अक्षांश और कितने देशांतर खींचे जा सकते हैं? तो ग्लोब पर बताना है, तो यहाँ पर ध्यान से, और अ, अगर एस्टेट की ओर से देखें ना तो इसका आंसर उन्होंने नहीं दिया, इसका एक मार्क्स सबको एक्स्ट्रा मिला था, बट यहाँ पर कितने अक्षांश और कितने देशांतर खींचे जा सकते हैं, latitude can be drawn on the globe respectively, तो हम तो देखेंगे ही। तो भाई 360 डिग्री हमारे देशांतर तो कंफर्म है, तो आपके 361 तो होंगे ही नहीं। अब अक्षांश पर गाड़ी रुक जाती है कि भाई जो आपके अक्षांश, अ, की बात करें ना, तो अक्षांश तो आपके है। अक्षांश रेखाओं की बात करें तो वो 180 भी है, 181 भी है। तो इन दोनों की वजह से इसका आंसर नहीं दिया गया था और जिसने ए और सी पर क्लिक किया था उसी का आंसर दोनों का ही, दोनों ऑप्शन करेक्ट माने गए थे, तो ए और सी। ओके, तो 180 भी और 181 भी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 130, विश्व को जंतु भौगोलिक प्रदेशों में विभक्त करने वाले प्रथम सफल वैज्ञानिक थे। तो भाई जन पूरे वर्ल्ड को किसमें बांटा? जियो, जू जियोग्राफिकल रीजन्स, ठीक है। और फर्स्टली किसने बांटा था? फर्स्टली जॉर्ज ने, वालेस ने, नील ने, डार्ली गंटर ने। तो आंसर होगा वालेस महोदय ने। वालेस महोदय ने जंतु भौगोलिक प्रदेशों में बांटा था। ये क्वेश्चन मैंने पेड कोर्स में भी बच्चों को करवाया है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 131, खनिजों की कठोरता मापने के लिए कौन सा स्केल यूज होता है? तो भाई खनिजों की कठोरता यानी खनिज में आपकी चट्टान भी आ जाती है, तो एग्जामिनर पूछे कि चट्टान की कठोरता मापने के लिए कौन सा स्केल या खनिजों की कठोरता यानी सॉलिड मापने के लिए, तो भाई देखो रिक्टर स्केल, मर्केली स्केल, ये दोनों आपके भूकंप मापने वाले स्केल है, ठीक है। गुटेनबर्ग नाम का कोई स्केल नहीं है। जो मोह स्केल है, मोह, इस स्केल से आपकी चट्टानों की कठोरता को मापा जाता है, खनिजों की कठोरता को मापा जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी रहेगा। मोह, मोह स्केल, मैं, मैको की मात्रा और है या एम ओ एच, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 132, साइड वाक कृषक और सूटकेस कृषक, ये किस प्रकार की कृषि की विशेषता है? तो भाई साइड वॉक फार्मर्स और आपके सूटकेस फार्मर्स, निर्वाह कृषि की, व्यापारिक अन्न कृषि, गहन कृषि या स्थानांतरण कृषि। तो भाई ये आपकी व्यापारिक अन्न कृषि की है। व्यापारिक देखो साइड वॉक कृषक और सूटकेस, सूटकेस कृषक यानी आपका जो व्यापार के उद्देश्य से सूटकेस यूज करता है जो किसान, कुछ इस तरीके से आप याद करना। क्या होगा? व्यापारिक अन्न कृषि यानी व्यापार के उद्देश्य से जो किसान खेती बाड़ी करता है ना, अन्न उगाता है उसको। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 133, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की औसत वार्षिक जनसंख्या वृद्धि दर पूछी गई है, ठीक है। तो भाई आपका मैं पहले ही बता देती हूँ, ज़्यादा इसमें डिस्कस की कोई नीड ही नहीं है। भाई 1.64% है भारत की औसत वार्षिक जनसंख्या वृद्धि दर, 1.64%। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 34, भारत की केंद्रीय मौसम प्रेक्षणशाला अवस्थित है, ठीक है। भारत की केंद्रीय मौसम प्रेक्षणशाला अवस्थित है नई दिल्ली में, कोलकाता में, पुणे में और देहरादून में। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? पुणे में, ठीक है। महाराष्ट्र के पुणे में है भाई केंद्रीय मौसम प्रेक्षणशाला। केंद्रीय समझ के, सेंटर समझ के दिल्ली मत लगा देना। आंसर क्या रहेगा? पुणे, पुणे। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 135, ज्वारीय ऊर्जा के लिए सबसे उपयुक्त जगह कौन सी है? खंबात की खाड़ी, पाक स्ट्रेट, गंगा का मुख, चिल्का झील। तो भाई अगर हम बात करें ना भारत में जो ज्वारीय ऊर्जा प्राप्त करनी है तो खंबात की खाड़ी में ही भारत में सबसे बेस्ट ज्वार उत्पन्न होते हैं। क्या रहेगा आंसर? खंबात की खाड़ी, जो कि गुजरात के तट के पास है।
नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 136। अच्छा, आपसे अगर एग्जामिनर पूछे कि विश्व का सबसे ऊंचा ज्वार कहाँ उत्पन्न होता है, तो भाई विश्व का सबसे ऊंचा जगह ज्वार जो होता है वो कनाडा में होता है। और कनाडा में एक खाड़ी आती है फंडी की खाड़ी, कनाडा में फंडी की खाड़ी में विश्व का सबसे हाईएस्ट लेवल का टाइड पैदा होता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 136, निम्नलिखित चिंतन फलकों में से किसकी स्थापना परिमाणात्मक क्रांति के सहारे हुई, यानी क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चन है। संभववाद, प्रत्यक्षवाद, पर्यावरणीय निश्चयवाद, मानववाद। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा भाई प्रत्यक्षवाद। ठीक है, तो इनकी पर, जो परिमाणात्मक क्रांति के सहारे जो स्थापना हुई थी प्रत्यक्षवाद के सहारे हुई थी। ठीक है, ये मानववाद, निश्चयवाद, संभववाद, ये तो प्रकृति और मनुष्य का आपस का रोला था बीच का, तो इनसे दूर रहना। प्रत्यक्षवाद आपका क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन से रिलेटेड था, परिमाणात्मक क्रांति से। नेक्स्ट आता है निम्न में से कौन सी एक कायांतरित शैल है, यानी आपको मेटामॉर्फिक रॉक पता नहीं, नहीं है, नहीं है, कौन सी नहीं है भाई? चोक, चोक, नीस, सिस्ट, स्लेट, तो कौन सी नहीं है? तो भाई आपकी अगर हम देखें ना, जो आपकी स्लेट है ये भी है, ठीक है, आपकी शैल सिस्ट, शैल जो होती है वो सिस्ट में बदल जाती है, ये भी आपकी कायांतरित है। और ग्रेनाइट आपका नीस में, ये भी आपकी कायांतरित है। बट जो चौक है, चौक आपकी कायांतरित रॉक नहीं है, यानी मेटामॉर्फिक रॉक ये नहीं है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 138, अपसोर की स्थिति होती है 4 जुलाई, 4 जनवरी, 3 जनवरी, 4 जून। अगेन इजी सा क्वेश्चन, मैं तो कहूंगी टीजीटी लेवल का है भाई। अपसोर की स्थिति यानी अपीहिलन, आपको इंग्लिश वाला वर्ड भी देखना पड़ेगा क्योंकि कई बार अपसोर ना देखे यहाँ पर भी एपीहिलन लिख देगा इस तरीके से, एपीहिलन, तो आपको पता होना चाहिए एपीहिलन में क्या आएगा। 4 जुलाई, 4 जनवरी, 3 जनवरी, 4 जून, तो कब होती है भाई आपकी? 4 जुलाई को होती है अपसोर। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 139, मोनेक्स निम्न में से किससे संबंधित है? मोनेक्स मानसून से, व्यापार से, कृषि से, मिट्टी से। तो भाई जो आपका मोनेक्स है वो किससे रिलेटेड है? वो मानसून से रिलेटेड है। मोनेक्स मानसून से रिलेटेड है, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 140, उत्तरी अटलांटिक महासागर में जो ग्रांड बैंक है, जो कि मत्स्य पालन ए, एरिया माना जाता है, ग्रांड आपका मछली पालन एरिया है, तो ये किसके लिए फेमस है? तो भाई देखते हैं ऑप्शन, प्रवाल भित्तियों के लिए बिल्कुल गलत, प्रवाल भित्तियों के लिए नहीं है, ग्रांड बैंक मछली के लिए, मोती मत्स्य पालन के लिए, अभी तीनों मत्स्य पालन से है, गहरे समुद्र में मत्स्य पालन के लिए या छिछले पानी में। एक बात ध्यान रख लेना, मछली पालन भी जब भी होता है वो गहरे समुद्रों में नहीं होता, जो व्यापारिक जो मछली यानी व्यापार के उद्देश्य से जो मछली पालन किया जाता है वो छिछले पानी में किया जाता है, इतनी गहराई में जाके कैसे पकड़ा जाएगा मछली को, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, डी, यानी छिछले पानी में मत्स्य पालन के लिए आपके ग्रांट बैंक माने जाते हैं। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 141, निम्न में से किस राज्य में जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? मध्य प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, उत्तराखंड। अब देखो सर्वाधिक वाला तो दिया ही नहीं, अब आपको राज्य दे दिए, अब हम इनमें देखते हैं किस तरीके से देखोगे आप। देखो भाई राजस्थान में तो जनसंख्या घनत्व पाएगा ही नहीं, ठीक है, अधिकतर एरिया में तो मरुस्थल है, ठीक है, उत्तराखंड आपका पर्वतीय इलाका है, वहाँ पे भी जनसंख्या घनत्व तो इतना ज़्यादा नहीं होगा। अब रह गई दो, मध्य प्रदेश और उड़ीसा। अब भाई आपका मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में भी आपका इतना ज़्यादा एरिया नहीं आता, और यहाँ पर आंसर इन चारों में से बात करेंगे तो उड़ीसा होगा, ठीक है, आंसर क्या होगा, उड़ीसा। तो जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक किसमें है, उड़ीसा राज्य में। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी लोहे आयशक खान उड़ीसा में नहीं है? आपको बताना है कौन सी खान इनमें से उड़ीसा में नहीं है। बादाम पहाड़, आपकी सुकंद एरिया, कुद्रेमुख, भाई ये कर्नाटक की है कुद्रेमुख की खान, तो कर्नाटक की है फेमस कुद्रेमुख की खान, और ये जहाँ से प्राप्त की जाती है खनिज, तो कुद्रेमुख आपका याद रखना कर्नाटक राज्य में है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, कुद्रेमुख, उड़ीसा में नहीं है। नेक्स्ट आता है निम्न में से कौन सा सबसे बड़ा पेट्रोलियम भंडार है? अब आपको बताना है इनमें से सबसे बड़ा पेट्रोलियम भंडार कौन सा है। भाई ब्रह्मपुत्र घाटी, गुजरात तट, गोदावरी बेसिन, मुंबई हाई। भाई जो मुंबई हाई में सागर सम्राट के द्वारा मुंबई से 176 किलोमीटर की दूरी से जो तेल प्राप्त किया जा रहा है वही आपका सबसे बड़ा पेट्रोलियम भंडार है, ठीक है, उन्हीं में से आपका सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम प्राप्त किया जाता है। तो मुंबई हाई में, मुंबई हाई में मुंबई से 176 किलोमीटर की दूरी पर है मुंबई हाई, ठीक है, जगह, तो वही सबसे बड़ा पेट्रोलियम भंडार है। और भारत में ज़्यादा जो आपूर्ति हो रही है ना वो भी इसी से ही हो रही है, मुंबई हाई से। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, मानचित्र के निर्माण में निम्न में से कौन सी बड़ी मापनी है? तो मानचित्र के देखो इस चीज़ को समझने के लिए आपको एक ही चीज़ करनी है, क्या करना है, ऑप्शन में जो भी सबसे छोटी दी हो ना, आंख बंद करके उस पर टिक कर देना। देखो यहाँ से उल्टा करना है भाई, ऊपर बड़ी मापनी पूछी गई है तो आप छोटी चीज़ पर टिक करोगे, ऊपर छोटी मापनी पूछी गई है तो सबसे बड़ा जो स्केल होगा आप उसको टिक करोगे। तो यहाँ पर सबसे बड़ी मापनी पूछी गई है, आपको टिक कर देना आंख बंद करके वन रेसो वन थाउजेंड, क्योंकि इन सभी रेसों में यही सबसे छोटा है, ठीक है, समझ रहे हो ना। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, अधिक जल पूर्ति वाले क्षेत्र में उगने वाले जो पौधे हैं वो क्या कहलाते हैं? तो भाई अधिक जल वाले में तो देखो पानी को क्या कहते हैं, हाइड्रो। देखो पानी से डर जिसे लगता है उसे क्या कहते हैं, हाइड्रोफोबिया, है ना। उसी तरीके से जो पानी में, जो अधिक पानी में उगने वाले जो पेड़ पौधे होते हैं उन्हें हाइड्रोफाइट के नाम से जाना जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, हाइड्रोफाइट। तो कई क्वेश्चन तो हम अपने कॉमन सेंस से भी रिलेटेड रखते हैं। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 146, बनिहाल दर्रा कौन सी पर्वत श्रेणी में स्थित है? तो भाई बनिहार, कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल। तो पीर बनी जो कारा, ठीक है, जम्मू कश्मीर। तो आपके बनिहार की बात करें तो ये आपकी कौन सी पर्वत श्रेणी पर आएगा, पीर पंजाल, ठीक है, पीर पंजाल पर्वत श्रेणी पर आता है बनिहाल दर्रा, ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 147, निम्न में से कौन सा मेल सही नहीं है? आपको बताना है इनमें से कौन सा मेल ठीक नहीं है। तो देखते हैं, महाबलेश्वर आपका महाराष्ट्र में, आगे चलो भाई, ये तो ठीक है, महाबलेश्वर आपका महाराष्ट्र में ही है। गुरु शिखर, अभी देखो गुरु शिखर सबको पता है, गुरु शिखर आपकी अरावली की सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर। और कहाँ अरावली, कहाँ छत्तीसगढ़, अरावली राजस्थान में और ये छत्तीसगढ़ तो बहुत दूर है, तो यही हमारा गलत ऑप्शन है, है ना। अयोध्या की पहाड़ी आपके पश्चिम बंगाल, तो इसे गलत मत कर देना, कभी सोचो कि यूपी वाला अयोध्या है, है ठीक है। और पश्चिमी घाट में हरिश्चंद्रगढ़, देखो ये बिल्कुल प्रूफ है भाई। गुरु शिखर आपकी अरावली की सबसे ऊंची चोटी है, 1722 मीटर इसकी हाइट है, राजस्थान में पड़ती है गुरु शिखर, तो यहाँ पर छत्तीसगढ़ यही रोंग है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 148, निम्न में से किस चट्टान में संभवतः जीवाश्म नहीं पाई जाती? आपको बताना जीवाश्म नहीं पाई जाती, तो कांग्लोमिरेट, ग्रेनाइट, शेल और आपकी भाई बालू पत्थर, ठीक है। तो बालू पत्थर थोड़ा मिटा हुआ है, तो यहाँ पर बालू पत्थर बात करें अवसादी चट्टाने हैं, और अवसादी चट्टानों में तो जीवाश्म पाए जाते हैं, शेल में भी पाए जाते हैं और कांग्लोमिरेट में भी। जो ये ग्रेनाइट है, ग्रेनाइट आपकी आग्नेय चट्टान है और आग्नेय चट्टान में आपके जीवाश्म नहीं पाए जाते, तो option number B is correct. Next आता है क्वेश्चन नंबर 149, विश्व सामरिक दृष्टिकोण में रिमलैंड का विचार किसने? देखो एक ये रिमलैंड और एक ये इतिहास, भौगोलिक इतिहास की दूरी। जो भौगोलिक इतिहास की दूरी है वो मैकेंडर महोदय ने दिया और रिमलैंड का सिद्धांत दिया था स्पाइकमैन ने, और यहाँ पर दोनों दिए गए हैं, ठीक है, यहाँ पर दोनों दिए गए हैं। तो मैकेंडर महोदय का आप क्या याद रखोगे? ऐतिहासिक दूरी का सिद्धांत, और स्पाइकमैन का क्या याद रखोगे? रिमलैंड का सिद्धांत, ठीक है। नेक्स्ट आता है भाई क्वेश्चन नंबर 150 और आज की वीडियो का हमारा last question. I think I hope आपको पूरा क्वेश्चन पेपर समझ में आ गया होगा, ठीक है। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट कर देना प्लीज़। प्लीज़ आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को मैक्सिमम शेयर किया करो ताकि व्यूज़ थोड़े बढ़े। लानोस घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं? तो भाई आपको पता है साउथ अमेरिका में जो आपके घास के मैदान होते हैं ग्रासलैंड, उनको अलग-अलग नामों से जाना जाता है। तो अर्जेंटीना में हमारे पंपास कहते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदानों को, और भाई आपके वेनेजुएला में लानोस घास के नाम से ना जाने जाते हैं उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान, यानी आपके जो ट्रॉपिकल ग्रासलैंड होते हैं उन्हें वेनेजुएला में लानोस घास के मैदान के नाम से जाना जाते हैं। तो यहाँ पर हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं और ये 2000 आपके 15 का क्वेश्चन पेपर था। और मेरे हिसाब से अगर किसी बच्चे ने मेरा पेड कोर्स लेकर इस क्वेश्चन पेपर को सोल्व करने जाएगा ना तो उसके 50 प्लस नंबर आएंगे, गारंटी है, क्योंकि इन्हीं सभी क्वेश्चनों में से 55 क्वेश्चन ऐसे हैं जो मेरे बिल्कुल एग्जैक्ट पेड कोर्स से आए हुए हैं, ठीक है। तो मुझे तो क्वेश्चन पेपर बिल्कुल बढ़िया लगा, तो इसी लेवल का अगर क्वेश्चन पेपर आता है तो आप आराम से कर जाओगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो गाइस फिर मिलेंगे, तब तक के लिए have a nice day, okay bye bye, see you.